यही नमस्कार साथियों मैं होगी समिस्टर आप सभीक एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ साथियों टीजीट पीजीटी अभियरतियों के लिए बड़ी खुसकबरी आ चुकी है जिसके लिए हमारे तमाम सारे साथि और कई सारे कमेटी ओले लगातार धरनापदर्सन कर रहे थे तो चली विडियो कोई स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि क्या खुसकबरी निकल के आ रही है लेकिन उससे पहले चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि मैं आपको बता दो कि यहां पर आप सभी को कोई भी जानकारी तब ही दी जाती है जब वो प्रमाली तो हो चुकी हो तो चली विडियो को इस टार्ट करते हैं वेटिंग लिस्ट वो सिर्फ और सिर्फ 10% अभ्यर्थियों की जारी की जाती थी और जिससे काफी हद तक चांस कम हो जाता था सेलेक्शन के लिए बड़ अब यह फाइनली जो है यह 25% अभ्यर्थियों की वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी एकोर्डिंग टू प्रतियोगी मोर्चा के अध्यच विकी खान जी ने यह इनफॉर्मेशन दिया है कि अब जो वेटिंग लिस्ट होगी यह 25% अभ्यर्थियों की जारी की जाएगी जैसे कि मैं आप सभी को बता दूँ कि 25% का मतलब अगर जो है 1000 अभ्यर्थि हैं तो करीब 2500 अभ्यर्थियों की वेटिंग लिस्ट तयार की जाएगी जो की पहले मातर 100 लोगों की वेटिंग लिस्ट ही तयार की जाती थी तो ये साथियों बहुत ही बड़ी खुसकबरी निकल गया रही आप सभी के लिए और इससे सेलेक्शन के चांस भी काफी हद तक जो है वो बढ़ जाते हैं आप सभी के और ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल हो पाया है आप सभी की कली मेहनत के कारण और साथियों इससे भी बड़ी खुसकबरी तो ये है कि TGPAT 2016 वाले जितने भी अभ्यरती थे वो फाइनली इस भरती से हो चुके बाहर क्योंकि उनको सभी को कालेज आवन्टित कर दिया गया ह और ये एक बहुत बड़ी खुसकबरी है क्योंकि साथियों उनके सेलेक्शन के चांस इस भरती में भी काफी ज़्यादा थे क्योंकि वो तो आल्रेडी सेलेक्टिड हैं तो उनकी तैयारी जो है काफी अच्छी रहती है एक्सपिरियेंस उगारा बहुत ही अच्छा रहता ह तो इसलिए ये काफी बड़ी खुसकबरी है आप सभी के लिए इसके अलावा साथियों एक और बड़ी खुसकबरी निकल के आ रही है एल्टी ग्रेड सिच्छक भरती को लेकर के जो की 866 पदों पे होनी है और जिसका बिग्यापन भी बहुत जल्द जारी किया जा सकता है क्योंते है